हे गाईस दिस इस मनीश और आप देख रहे हैं Study Planet आज हम बात करने वाले हैं Graduation के एक Important Topic के बारे में जिसका नाम है Women's Movement in India और आपको बता देता हूँ उससे पहले और आपको बता देता हूँ उससे पहले आलरेडी में जिसकी पूरी प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हैं और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आज हम बात करने वाले हैं Women's Movement के बारे में तो Women's Movement के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि क्या से इसका बैक्राउंड शुरुआ थुई कौन-कौन से फेज़ेज में बटा कुछ important examples की बात करेंगे और लास्ट में overview की बात करेंगे तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोड़क्शन की तो अगर इंट्रोड़क्शन की बात किया तो Women's Movement वह आंधोलन होते हैं जो कि महिलाओं के लिए उनके अधिकारों को बचाने के लिए किये जाते हैं और इंडिया जैसे देश के इंदर जहां पर जो हमारा बैक्राउंड है कि अधिकारों को बचाए रखने के लिए मतलब आपको बता देता हूँ equal pay for the equal work की बात की जाती है इनके अंदर इसके लावा equal health की बात की जाती है as compared to the male persons and equal education access की बात की जाती है कि सिक्षा का भी पूरा अधिकार उनको होना चाहिए जितने एक male person को है and equal political right सबसे important जितने भी राजनितिक अधिकार हैं जो men's को मिले हुए वो सारे अधिकार women's को भी दिये जाने चाहिए बात करते हैं background की तो background की बात की बात की अंदर उनको तीन अलग अलग साथा को खतम करने की बात की जा रही थी child marriage को खतम करने की बात की जा रही थी विडो रिमेरिज की बात की जा रही थी जायत तर जो problems थी समाज की वो women's related ही थी और इसलिए बहुत सारे समाज सुधारक भारत के अंदर उठकर आए जैसे की राजा राम महौन रॉय थे महरास्टर के अंदर काफी बड़ा अंदोलन किया था और वो अंदोलन था women's right for the education अब बात करते हैं second phase की तो second phase जो था women's moment का वो 20th century के अंदर शुरुआत हो रही थी अब यहां पर 20th century में जो आजादी के अंदोलन चलाय जा रही थे तो जितने भी national freedom struggle थे भारत के और इस से कि non corporation moment था civil disobedience moment था quit India moment था इन सब के अंदर महत्मा गांदी ने आजादी के आंदोलन के साथ साथ women's के रोल को भी importance दी और इन सभी आंदोलनों के अंदर proper women's के संगठन बनाए गए जो active participation कर रही थी इन सभी आंदोलन के अंदर और आजादी के आंदोलन के साथ साथ जो मह मात्मा गांदी थे उन्होंने women's moment की बात की women's के साथ जो अतियाशार हो रहे थे या specially उनको special status दिलाने में political status दिलाने की मात्मा गांदी ने बात की तो यह second wave थी second phase था women's moment का इंडिया के अंदर जहां पर women's upliftment के लिए बात की जा रही थी अब आगे बात करते हैं third phase की आपक बहुत सारी videos आपके syllabus के accordingly मिल जाएंगी और आप जिस भी semester में है आप उसकी playlist जाके check कर सकते हैं या फिर आप simply graduation की playlist चेक कर सकते हैं जिसमें आपको आपके semester syllabus के accordingly बहुत सारी videos मिल जाएगी आसान भाशा में और इसके लाब आप चाहते हैं हमसे paid notes और paid classes तो उसके लिए आप दोलन हुए women's को लेकर वह सभी third phase के अंदर आया और हम बात करें इसकी तो आजादी तक women's को जो है काफी हद तक अधिकार मिल चुके थी जैसे सतीप्रता काफी हद तक खतम होच चुकी थी पूरी तरह खतम होच चुकी थी उसके लावाद चाइल्ड रिमेरीज खतम होच मिलना और स्पेशली वर्क प्लेस के अंदर उनके साथ फेयर ट्रीटमेंट को किया जाना तो यह कुछ इंपोर्टेंट या कंटेंप्री मुद्दे थे विमेंस को लेकर जिनको जो है थार्ड वेव के अंदर थार्ड फेस के अंदर डिसकस किया गया अब बात करते कुछ ए यहाला एक्जामपल है एंटी अरक मुवमेंट जिसकी शुरुवात जो है आंध्र प्रदेश के अंदर की गई वहां पर जो है विमेंस ने एक एडल्ट लिटरसी ड्राइव चला रखा था जहां पर विमेंस अपनी प्रॉब्लम को आकर डिसकस करती थी और सबसे बड़ी जो और सबसे कॉमन प्रॉब्लम थी जिसको सारी विमेंस फेस कर रहे थी वह एक्सेसिव यूज ऑफ अल्कॉलिजम बाइदिया मेल फैंबली मेंबर्स तो जो उनके मेल फैंबली मेंबर्स थे वह शराब का इस्तिमाल बहुत जादा कर रहे थे इस चीज के खिलाफ विमें इखटी हुई और जिसकी वजय से इस शराब के चकर में सबसे वर्स्ट सफर विमेंस थी क्योंको इनको डॉमेस्टिक वालेंस को फेस करना पड़ता था और उनकी फाइनेंशल जो हालत थी घर की फैंबली की वह भी खराब हो रही थी मेंटल हेल्थ भी खराब हो रही थी तो इस चीज के खिलाफ विमेंस इखटी हुई और उन सभी ने एक जॉइंट प्रपोजर ड्राफ्ट किया और उसके जो डिस्ट्रिक कलेक्टर था उसको भीजा गया जिसमें एक रिक्वस्ट थी कि यहां पर जितने भी शराब के ठेक हैं उन सब को बंद किया जाए लेकि की बार इस आंदॉलन के अंगर टकराफ देखने को सामने मिले लिकवर माफिया के बीच में और विमेंस के बीच में जिसको इंटरनेशनल मीडिया ने भी काफी अच्छे से कवर किया और जब इसको कवरेज मिल नहीं थी प्रॉपर तरीके से तो काफी सारी बाते सामने आ नहीं थी इस बात को एक्सपोस किया है कैसे जो है सरकार और लिकवर माफिया ने आपस में कॉंट्रेक्ट कर रखा है जो कि लिकवर को खतम करने के बिल्कुल भी फेवर में नहीं थे तो आंदॉलन तो शुरू किया गया था विमेंस के द्वारा और इसका परपस था वह सरे इशूस को उठाया जाने लगा विमेंस के प्रॉपर्टी राइट की बात की जाने लगी डॉली सिस्टम को पूरी तरीके से खतम करने की बात की जाने लगी और स्पेशली विमेंस को पॉलेटिकल रिप्रेजेंटेशन देने की बात भी सांदॉलन के अंदर की गई एक और important moment की बात करते हैं जो कि women's moment भी एक landmark है वो है विशाका moment रजिस्तान के अंदर चलाया गया 1990s के दौर में moment को चलाया गया और इस moment का जो purpose था वो था women's को workplace के अंदर safe environment को provide कराना या फिर जो भी sexual harassment की जाती है women's की workplace के अंदर उसके किलाफ आवाज उठाना तो आंदोलन काफे बड़े level पर चलाया गया था बाद में supreme court तक है आंदोलन पहुचा बाद में supreme court ने जो है women's की safety के लिए विशाका guidelines भी बनाई और ये guidelines जो थी पूरी तरीके से women's को safe environment देने की बात की गया थी workplace के अंदर और इनी guidelines के आधार पर एक कानून भी मना बाद में जिसको sexual harassment of women at workplace 2013 के नाम से जाना जाता है और ये कानून पूरी तरीके से women's को safety provide करने की बात करता है अब बात करते हैं overview की तो overview से मैं समझ आता है जितने भी feminist moment थे वो काफी important थे women's के development के लिए और उसके बाद भी इतने moment के बाद भी जो modern India के अंदर रह रहे हैं उसके अंदर दुनिया भर के discrimination अलग अलग forms में अब भी देखने को मिलते हैं between the men and women और अब भी बहुत सारे political और economic rights हैं जैसे की बात करें हैं भारत का जो patriarchal culture है उसके अंदर जो है gaining the land ownership rights की बात की जाए या फिर equal access to the education की बात की जाए हला कि ये कानून और अधिकार मिलतो रखे women के लिए उसके बात भी इनको implement करने में बहुत सारे challenges को face करना पड़ता है और अब पिछले 20-25 सालों से एक trend और भी शुरू हुआ है women's movement को लेकर वह sex selective abortion को लेकर तो यह भी एक important issue बन चुका है जो की worldwide discuss किया जाता है दुनिया के अंदर कि women's को यह अधिकार मिलना चाहिए तो यह सारे points थे यह सारा concept था women's movement का I hope आपको समझ आया होगा तो अगर आप चाहते हैं ऐसे ही वीडियो आसान भाशे में आपको मिलती रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जाय सदा शेयर कर सकते हैं thank you so much for watching